वेलकम स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? अच्छे ही होंगे। और हमारा जो चैप्टर चल रही है एल्डिहाइड ketone तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल, इसके हमने बहुत सारे वीडियो क्लियर कर रखे इसके जस्ट पीछे हमने पढ़े हैं एरोमेटिक एल्डिहाइड एवं ketone. और आज के जो टॉपिक है वो है फार्मेल्डिहाइड से एसिटल्डिहाइड, अर्थात मेथेनल से एथेनल बनाने के समीकरण, है ना। ये कुछ छोटे क्वेश्चन आ सकते हैं पेपर में, सो सीधा देखते हैं। और ये कॉम्पिटिटिव नीट आरडी एग्जाम के लिए भी यूज़फुल टॉपिक है। और सीधा चलते हैं फार्मेल्डिहाइड से ऐसिटैल्डिहाइड। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग फार्मेल्डिहाइड एच सी एच ओ, ये अपने पास फार्मेल्डिहाइड है, है ना। इसको हम लोग इस तरह देखें तो सी डबल बॉन्ड ओ के साथ जुड़ा होता है, सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन और सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, क्लियर है। अब एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि जो कार्बन है और ये ऑक्सीजन है उसमें इसका इलेक्ट्रोनिगेटिव ज़्यादा होती है, है ना। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि इसके पास ना वन टू थ्री फोर चार बॉन्ड तो क्लियर हो गया, इसका दो बॉन्ड क्लियर, लेकिन इलेक्ट्रॉन इसके पास बचा हुआ रहता है, क्लियर है। तो आंशिक रूप से कौन सा आयन प्रदर्शित करता है? माइनस आयन। ये आंशिक रूप से क्या प्रदर्शित करेगा? प्लस आयन, मतलब ये ध्रुवीय होता है, ये आप लोग पढ़ चुके हो, है ना। अब बात ये करते हैं कि हम लोग क्या लेते हैं, हम लोग हम लोग लेते हैं यहाँ पर C S three M G I, ये क्या है समझते हो आप लोग? ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, है ना, मतलब आर एम जी आई। अब यहाँ पर रिएक्शन कैसे होगा कि ये एम जी है वो प्लस टू आयन वाले होते हैं, plus two sorry plus two ये प्रदर्शित करता है, मतलब कहा जाए इसका परमाणु संख्या कितना है, बारह है, तो दो आठ दो प्लस टू प्रदर्शित किया, मतलब ये प्लस आयन वाले हैं, ठीक है। और इसका जो जुड़ा हुआ होगा कौन सा होगा, माइनस आयन हो गया, मतलब ये सी एच थ्री माइनस में हो गया, क्लियर है। अब बात करते हैं हम लोग कि ये कौन किसके तरफ जुड़ेगा। तो ये जब भी ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक पढ़े होंगे तो यहाँ से टूटता है, आपको पता है, है ना। तो ये माइनस वाले भाग कहाँ जुड़ेगा, प्लस वाले भाग में जुड़ेगा, और ये प्लस वाले भाग कहाँ जुड़ेगा, माइनस वाले भाग में जुड़ेगा। तो ये क्या हो जाएगा आपका एच सी एच, यहाँ तक तो क्लियर है अपने पास। अब बात करते हैं कि जब ये सी एच थ्री यहाँ पर जुड़ेगा तो ये डबल बॉन्ड है वो तो टूटेगा ही टूटेगा ना, ठीक है। डबल बॉन्ड तो टूटना ही टूटना है, क्यों? क्योंकि अपने पास सी एच थ्री है तो चार बॉन्ड कार्बन क्लियर कर चुका है, यहाँ से सी एच थ्री और आ जाएगा तो पाँच बॉन्ड हो जाएगा, तो यहाँ से एक बॉन्ड टूट जाएगा, मतलब हाइड्रोजन सॉरी ऑक्सीजन का बॉन्ड टूट जाएगा, तो क्या हो जाएगा ये ये आ जाएगा सी एच थ्री और यहाँ का बॉन्ड टूटेगा, और ये सी एस ये ऑक्सीजन है और इसका एक बॉन्ड क्लियर है, सॉरी एक बॉन्ड बचा हुआ है, मतलब कहा जाए कि ऑक्सीजन डबल बॉन्ड क्लियर करता है, मतलब यहाँ कोई आकर क्या हो सकता है, जुड़ सकता है। तो कौन जुड़ेगा अपना प्लस वाला भाग, वो आ जाएगा एम जी और ये हो जाएगा आई, क्लियर है। तो इस तरह से ये जुड़ गया। अब बात करते हैं, इसको ऐसे लिख लेंगे आप लोग, C H three C H two O M G I, ऐसे लिखेंगे, क्लियर है।
इस जगह को मैं स्ट्रक्चर बता दिया हूँ, है ना। अब क्या करते हैं, यहाँ पर आप सीधा एच टू से क्रिया करवा दीजिए। यहाँ पर कई बार एच थ्री ये ए आयन भी लेते हैं, H three O plus ion लेते हैं, क्लियर है। लेकिन यहाँ पर एच टू ले सकते हैं आप लोग, है ना। और इस एच टू में क्या होता है, एच प्लस होता है और ओ एच क्या होता है, माइनस होता है। तो आप एक चीज़ पहले से समझदार हैं कि यहाँ पर हो क्या सकता है। यहाँ इसको फिर रिएक्शन देखिए, इसको ऊपर को देखिए, C H three H H यहाँ पर है और हमारे पास ये हाइड्रोजन है। एक बात क्लियर हुई आपको, हाइड्रोजन है, यहाँ पर क्या है, ओ एच है। मतलब यहाँ क्या हो सकता है कि C H three C H two O, यहाँ का बॉन्ड थोड़ा सा वीक है, तो जब भी कोई बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ से टूटेगा, क्लियर है। यहाँ से टूटेगा तो ऑक्सीजन को एक बॉन्ड फ्री हो जाएगा, एक बॉन्ड फ्री होगा मतलब इसको एक जने की आवश्यकता पड़ेगी और एम जी को दो जने की आवश्यकता पड़ती है। क्यों? क्योंकि ये प्लस टू होता है, शुरू में बताया था मैंने, है ना। तो एम जी है, एक बॉन्ड इधर से लिया था, एक बॉन्ड इधर से लिया था, मतलब दोनों क्लियर हो गया था, दो प्रदर्शित करता है तो दोनों क्लियर हो गया था। अब यहाँ से टूटेगा तो क्या बचेगा, ये बचेगा आपका एम जी आई। तो एक बॉन्ड इसको और चाहिए ना, तो यहाँ पर देखिए जल में क्या होता है, एच प्लस और ओ एच। अब बात करते हैं कि एम जी के साथ जुड़ेगा कौन, तो ये एच प्लस है, प्लस है, और ये ये अपने पास प्लस है, प्लस प्लस तो नहीं जुड़ता है, तो ये ओ एच वाला जुड़ेगा, तो हो जाएगा आपका ओ एच, क्लियर है। और ये एच है वो जुड़ जाएगा कहाँ पास, ऑक्सीजन के पास, क्लियर है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका C H three C H two O M G I है ना अपने पास, ठीक है। तो C H three C H two, यहाँ पर सी एच थ्री और ये वाला भाग, ये वाला भाग है सी एच टू, ठीक है। और इस ऑक्सीजन के साथ क्या आकर जुड़ा था, हाइड्रोजन आकर जुड़ा था, तो क्या हो जाएगा ओ एच, एल्कोहल बन गया, ठीक है। और क्या बाहर हो गया, कौन बाहर हो गया, M G I O H, क्योंकि ओ एच यहाँ से जाकर जुड़ा था इसके साथ, क्लियर है। तो ये बाहर हो गया। अब अपने को करना क्या है, कुछ नहीं, लास्ट में तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, अब C H three C H two O H है उसको सी यू की उपस्थिति में, सी यू की उपस्थिति में क्रिया करवाते हैं, तो कैटलिस्ट की उपस्थिति में, तो C H three C H two O H, इसका सूत्र देखिए C triple H C H three और C double H C H two और ये ओ एच। तो आपको ये पता होगा कि यहाँ पर हाइड्रोक्साइड के साथ जुड़ा हुआ पहला कार्बन है आपका कौन सा कार्बन, अल्फा कार्बन कहलाएगा, और ये हाइड्रोजन लोग क्या कहलाएंगे, अल्फा हाइड्रोजन। उस तरह ये बीटा कार्बन कहलाएगा, ये बीटा हाइड्रोजन कहलाएगा, लेकिन यहाँ पर हम लोग अल्फा से मतलब है, तो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव कौन रहेगा, अल्फा हाइड्रोजन रहता है, रहता है ना, क्लियर है। जब सी यू की उपस्थिति में C H three C H two O H को क्रिया करवाते हैं तो यहाँ से निकल जाता है दो हाइड्रोजन, क्या निकल जाता है, दो हाइड्रोजन। यहाँ पर बेटर ऐसा रहेगा कि सी एच थ्री से हम लोग अगर ऐसे हाइड्रोजन निकालते हैं, सी है एक हाइड्रोजन इधर एक हाइड्रोजन इधर, ओ एच, तो यहाँ से हाइड्रोजन निकाले हैं, मतलब कहीं से अपने पास हाइड्रोजन निकलेगा, हाइड्रोजन के दो अणु, दो परमाणु, ठीक है, एच टू ये निकल के बाहर। अब बचा क्या, बचा क्या हमारे पास है, ये बचा C S three, C S three, और क्या बचा अपने पास सी, और एक बचा एच बचा, और एक बचा अपने पास है ओ, क्या बचा हुआ है ओ। लेकिन एक चीज़ आपको पता होगा कि ऑक्सीजन है डबल बॉन्ड क्लियर करता है, करता है ना, तो डबल बॉन्ड करता है, या कह सकते हैं कि कार्बन चार बॉन्ड क्लियर करता है, वन टू थ्री फोर, तो ये हमको प्राप्त हो गया C H three C H O, ये हो गया आपका एसिटैल्डिहाइड प्राप्त, है ना। बनाने के लिए आपको क्लियर हो गया होगा, इस तो एक बार रिपीट करके देखिए, बहुत ज़्यादा क्लियर से समझ आ जाएगा आपको। चलिए दूसरा नंबर में चलते हैं हम लोग। दूसरा नंबर में आता है आपका ऐसिटैल्डिहाइड से फार्मेल्डिहाइड। अभी फार्मेल्डिहाइड से ऐसिटैल्डिहाइड में हम लोग जा रहे थे ना, अब ऐसिटैल्डिहाइड से फार्मेल्डिहाइड में चलते हैं। ये ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। चलिए, तो ऐसिटैल्डिहाइड का सूत्र आपको पता हो गया होगा, C H three C H O, ये हो गया अपने पास C H three C double bond O H, clear है, मतलब सी एच ओ, है ना। यहाँ से हम लोग शुरुआत कहाँ से करते हैं, देखिए ध्यान से, हम लोग इसका रिएक्शन डायरेक्टली आप लोग क्या करना है, रिएक्शन लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पूरे रिएक्शन को अच्छी तरह समझना आपको पता है। तो सबसे पहले हम लोग किसके साथ क्रिया करवाएंगे, इसका ऑक्सीकृत करवाएंगे इसको, ठीक है। तो किसकी उपस्थिति में, K two C R two O seven plus S two S O four, मतलब अम्लीय माध्यम होना चाहिए, है ना। अब इसके साथ जब रिएक्शन करवाते हैं तो सीधी बात यह है, इसका तो केवल क्या है, काम है अभी कर्मक के रूप में ये कार्य करेगा, ऑक्सीजन करेगा। जब ये ऑक्सीकृत होगा तो आपको तो पता है कि जब भी ऑक्सीजन ऑक्सीकृत होगा मतलब ये अम्ल में बदलेगा, किसमें बदलेगा, अम्ल में बदलेगा। अम्ल में बदलेगा तो कैसे, ऑक्सीजन जुड़ेगा, मतलब क्या होगा, ये corboxylic acid से संबंधित जो उत्पाद बनाएगा, तो ये क्या बनेगा आपका सी एच थ्री सी। यहाँ देखिए, यहाँ जो ओ जुड़ता है वो माइनस वाले है ना, तो किस जगह जुड़ने की कोशिश करेगा, कार्बन की जगह जुड़ने की कोशिश करेगा, ठीक है। लेकिन डबल बॉन्ड के साथ ऐसे करके नहीं जुड़ सकता, क्यों, क्योंकि यहाँ पर वन टू थ्री फोर चार बॉन्ड तो कार्बन पहले से क्लियर कर चुका है, तो ये एक सिंगल बॉन्ड के साथ जुड़ता है, है ना, और ये हाइड्रोजन है इसका सिंगल बॉन्ड के साथ जुड़ा हुआ रहता है, मतलब क्या बनता है ये C H three C double O H, एक, एक ऑक्सीजन है डबल बॉन्ड के साथ जुड़ा रहेगा, एक ऑक्सीजन है ओ एच के रूप में जुड़ा रहेगा, क्लियर है। तो ये C H three C double O मतलब क्या होता है कि जब ऑक्सीकृत कराते हैं तो यहाँ अम्ल में परिवर्तित हो जाती है, corboxylic acid से संबंधित सी डबल ओ एच आपको पता है, है ना। तो ये पहला स्टेप हो गया। अब दूसरे स्टेप में हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर कुछ वैज्ञानिक एन एच थ्री का भी यूज़ करते हैं और कई जगह सोडियम हाइड्रोक्साइड का भी यूज़ करते हैं, तो हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज़ करेंगे, क्लियर है। यहाँ पर एन एच थ्री का ऐसे यूज़ करेंगे तो वही मतलब होगा, देखना ध्यान से, है ना, जैसे कि C H three C double O H है, है ना। अब हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड का यूज़ करते हैं तो ये C H three double O H का ओ एच O H, और उसमें से जब ऑक्सीजन है, यहाँ पर बताया था मैंने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच बॉन्ड है, ये बॉन्ड लीक टूटेगा, ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ से निकल जाएगा आपका हाइड्रोजन, है ना, और यहाँ से निकल जाएगा आपका ओ एच, तो क्या बनेगा आपका, ये बनाएगा आपका जल, क्या बना देगा, जल एच टू ओ। और अगर हम हम लोग N H four, N H three का यूज़ करेंगे, मान लीजिए एन एच थ्री का यूज़ करेंगे, तो एक्चुअली में क्या होगा, ये हाइड्रोजन इसके साथ जुड़ जाएगा और क्या बनाएगा, एन एच फोर बनाएगा। तो ये कैसे बनेगा, C H three C double bond N H four ऐसा बनेगा अगर हम लोग एन एच थ्री का यूज़ करेंगे तो। अभी हमने N H, N A O H का यूज़ किया है तो कैसे बनेगा, देखिए कि C H three C double O H में से एक एच और ओ एच निकल गया जल के रूप में बाहर, अब बचा क्या, तो C H three C O O N A, ये प्लस आयन है क्योंकि यहाँ पर सी डबल ओ ए आर माइनस बनाएगा तो ये सोडियम क्या है, प्लस आयन है। सेम ऐसे बनाना, C H three C double O N H four बना यहाँ पर, और यहाँ पर क्या बनेगा, C H three C double O N A, तो ये वाला आपको क्रॉसिंग कर देना, ये वाला चलिए ठीक है। तो C H three C double O N A ये हो गया अपने पास, क्लियर है। अब ये जो प्राप्त हुआ है इसका, इसका हम लोग क्रिया करवाते हैं किसके साथ, सोडा लाइम के साथ। ये क्या हो गया, इसका नाम क्या होगा, सोडियम एसीटेट है। ये क्या है, सोडियम एसीटेट, यहाँ पर लिख दीजिएगा सोडियम एसीटेट। अब इसका क्रिया करवाते हैं हम लोग सोडा लाइम, सोडा लाइम मतलब एन ए ओ एच ही है, बट इसमें सी ए ओ की मात्रा होती है, क्लियर है ना। इसकी मात्रा ज़्यादा होती है ना एन ए ओ एच की। अब ये, ये भी याद रखिएगा कि रिएक्शन में सी ए ओ भाग नहीं लेता है, एन ए ओ एच भाग लेगा, क्लियर है। मतलब हम लोग एक्चुअली में एन ए ओ एच का ही यूज़ कर रहे हैं, है ना, लेकिन ये क्या है, सोडा लाइम है, और इसमें ज़्यादा मात्रा इसकी होती है, कम मात्रा इसकी होती है। ये केवल ना इसके एन ओ एच है ना उसकी क्रिया को नियंत्रित करने का कार्य करता है, कैल्शियम ऑक्साइड है वो, क्लियर है। अब सोडा लाइम से जब क्रिया करवाते हैं तो एक्चुअली में हमारे पास क्या है, एन ए है, है ना, और पहले से एन ए इसके पास भी है, क्लियर है। और इसके बाद ऑक्सीजन है और इसके बाद हाइड्रोजन भी है। अब यहाँ पर एक्चुअली में होता क्या है कि जब हम लोग इसको रिएक्शन करवाते हैं तो ध्यान समझिएगा कहाँ से क्या निकलेगा, है ना। हमारे पास क्या बचा है, सी डबल ओ एन ए यहाँ से टूट कर ये सोडियम के साथ, ये वाला सोडियम, और यहाँ से ऑक्सीजन लेकर ये क्या बनाता है, देखिए ध्यान से, एन ए टू, दो नाइट्रोजन है, तो सॉरी दो हाइड सोडियम है ना, तो ये बनाएगा आपका एन ए टू, क्या बनाएगा एन ए टू, और क्या बचेगा सी ओ ओ, दो, दो ऑक्सीजन और एक ऑक्सीजन यहाँ पास है तो ये बचेगा C O three, N A two C O three, clear है। N A two C O three जब बनेगा तो अब बचेगा क्या हमारे पास, हमारे पास क्या बचेगा, एक हाइड्रोजन इधर बचा हुआ है, एन ए ओ एच का हाइड्रोजन जी, और एच सी एच थ्री बचा हुआ है। तो ये, ये क्या है, इसको तो एक एक बॉन्ड की क्लियर करना है, कार्बन, क्योंकि कार्बन सॉरी क्योंकि कार्बन को तीन हाइड्रोजन की, चार हाइड्रोजन की आवश्यकता पड़ती है, ये चार बॉन्ड की आवश्यकता पड़ती है, एक बॉन्ड यहाँ से ले लेगा ये, ठीक है। तो ये हमारे पास जो बनेगा वो बनेगा आपका C H four, C H four मतलब क्या, सी एच फोर मतलब क्या, ये अपने पास है मेथेन हाइड्रोकार्बन। क्लियर है। अब हाइड्रोकार्बन बन गया तो इस जगह इस जगह आपको करना क्या है, इस जगह सबसे सरल मेथड यहाँ शुरू होगा। इस मेथड को याद करिएगा क्योंकि आगे मैं क्वेश्चन बताऊंगा कि मेथेन से फार्मेल्डिहाइड कैसे बनाते हैं, सेम यही रिएक्शन शुरू होगा तो आपको डबल फायदा हो जाएगा। देखिए तो ये हम लोग यहाँ से क्रिया करवाते हैं, किसकी को किसके साथ क्रिया करवाते हैं, कोई भी हेलोजन के साथ। अब हेलोजन के साथ क्रिया करवाते हैं तो देखिए ध्यान से, है ना, हमारे पास हेलोजन है और हमारे पास सी एच फोर है क्या, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, क्लियर है। और सी एल क्या है अपने पास है, दो जन हैं, सी एल टू जी। तो ये यहाँ पर एक चीज़ समझिएगा थोड़ा से कि हमारे पास ये सी एल है, ये सी एल है वो हाइड्रोजन को लेकर क्या बनाएगा आपका, एच सी एल बनाएगा। एच सी एल बाहर कर देगा ना, एच सी एल क्या कर देगा, बाहर कर देगा। तो अब बचा क्या अपने पास है, सी एच थ्री और एक सी एल बचा हुआ है, है ना। तो C H three C L ये बचा हुआ है, ये बना अपने रिएक्शन के फलस्वरूप। अब अब यहाँ से थोड़ा सा पैटर्न समझने का, यहाँ से हम लोग क्रिया करवाते हैं किसके साथ, क्रिया करवाते हैं हम लोग पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, क्लियर है। और ये क्या होना चाहिए आपका, जली होना चाहिए, क्या होना चाहिए, जली। तो पोटेशियम प्लस आयन वाले हैं, पता है आपको, पोटेशियम प्लस आयन वाले हैं, प्लस आयन वाले हैं, प्लस आयन है, कौन से किसके साथ क्रिया करेगा, माइनस आयन के साथ क्रिया करेगा, सी एल के साथ करेगा और सी एल को उठा के ले जाएगा, ले जाएंगे वाला हो जाएगा, ठीक है ना। तो अपने पास क्या बचा, सी एच थ्री बचा और क्या बचा, ओ एच। फिर से क्या बनेगा अपने पास, सी एच थ्री, फिर से नहीं, पहली बार भर रहा है, सी एच ओ एच, मतलब क्या हो गया अपने पास, एल्कोहल। क्या बन गया है अपने पास है, एल्कोहल। अब एल्कोहल बन गया है तो एल्कोहल का क्या करा दो, ऑक्सीडेशन करा दो भाई। इसका इसको देखिए सी एच थ्री कैसा बना होगा, एक हाइड्रोजन ऊपर, एक हाइड्रोजन ऊपर, एक हाइड्रोजन ऊपर और ओ एच ऐसा बना होगा, क्लियर है, है ना। अब इसका क्या करो, ऑक्सीडेशन करवा दीजिए, ठीक है ना, ऑक्सीजन के साथ। तो सीधे बात जब ऑक्सीडेशन कराएंगे तो हमारे पास क्या बचा है, देखिए इसको सी एच थ्री को मैं कैसे लिख रहा हूँ देखना ध्यान से ना, मैं यहाँ लिख रहा हूँ C H H H, clear है, तीन बार एच लिखा हूँ इसको, है ना, ठीक है, आपके समझने के लिए। और क्या है अपने पास है, ओ एच है, क्या अपने पास है, ओ एच है, क्लियर है ना। और हम लोग ऑक्सी ऑक्सीडेशन करा रहे हैं, क्लियर है। तो एक देखिए ध्यान से समझिएगा कि हमारे पास इधर हाइड्रोजन है, ओके, इधर हाइड्रोजन है, ये भी ओके है, मतलब ये हाइड्रोजन ये ऑक्सीडेशन करा रहे हैं उसके ऑक्सीजन के साथ मिलकर, क्लियर है। ये क्या बना सकता है आपका, जल बना सकता है, क्या बना सकता है, जल, एच टू ओ। क्या बनाएगा आपके पास है, H two O. H two O जब बनाएगा तो एक चीज़ यहाँ पर देखिए, आ, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ मिलकर, ऑक्सीजन जिसमें हम लोग ऑक्सीडेशन करवा रहे हैं इसका, है ना, इसका मिलकर क्या बनाएगा, एच टू बना देगा। तो बचेगा क्या, बचेगा C H H H O. Clear है, क्या बच रहा है, ध्यान समझिएगा, है ना, कि C S three H C S three O H में से हम लोग जब ऑक्सीकरण कराते हैं तो यहाँ ऑक्सीजन के साथ मिलकर ये ऐसे क्रिया कर लेता है, एच टू बना लेता है। बचा क्या, ऑक्सीजन बचा हुआ है ना, तो हमारे पास क्या बचा, सी एच टू बचा हुआ है और क्या है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन तो ऑक्सीजन ये माइनस साइन चार्ज करेगा, लेकिन यहाँ आप लोग अच्छे समझना कि जब यहाँ से ये निकाल लेगा तो ये एक हाइड्रोजन यहाँ है, क्लियर है, और ये वाला ऑक्सीजन यहाँ है अपने पास, तो ये ऑक्सीजन, ये कार्बन को चार बॉन्ड की आवश्यकता पड़ती है, तो one two three, three bond है, लेकिन ऑक्सीजन को दो बॉन्ड की आवश्यकता पड़ती है, ये भी पता है। तो यहाँ पर हम लोग ऐसे करेंगे, डबल बॉन्ड ले लेंगे, क्लियर है। तो इसका जो फ्री हुआ है वो वाला बॉन्ड और ऑक्सीजन का फ्री हुआ है वो वाला बॉन्ड, क्लियर है, दोनों बॉन्ड मिलकर एक बॉन्ड और बनाएगा। समझ आ रहा है बात मेरी, एक हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजन, क्लियर है। और यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ था, ओ एच, तो ओ एच के साथ यहाँ पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में एक ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड रहेगा, तो यहाँ से बॉन्ड टूटा, यहाँ से बॉन्ड टूटा, क्लियर है। तो ये ऑक्सीजन का एक टूटा हुआ बॉन्ड बचा हुआ है ना, क्लियर है नहीं, ऑक्सीजन का एक टूटा हुआ बॉन्ड बचा हुआ है, मतलब क्या होता है कि ऑक्सीजन का हाइड्रोजन के साथ जुड़ा हुआ भाग था, एक बॉन्ड था, वो बॉन्ड टूट गया, मतलब ऑक्सीजन को एक बॉन्ड फ्री हो गया, क्लियर है। इसी तरह यहाँ पर कार्बन का भी हाइड्रोजन यहाँ से निकाला गया था, तो कार्बन का भी एक बॉन्ड फ्री हो गया, तो ये ऑक्सीजन का एक बॉन्ड और कार्बन का एक बॉन्ड मिलकर एक बॉन्ड और यहाँ पर और बनाएगा, तो क्या बनाएगा आपका, ये बनाएगा आपका सी एक एच ऊपर में, एक एच ऊपर में और डबल बॉन्ड ओ के साथ, मतलब सीधी बात ये बनाएगा आपका एच, ये वाला एच, सी, ये वाला सी, एच, ये वाला एच और ये ओ, ये बन गया आपका फार्मेल्डिहाइड। फार्मेल्डिहाइड का बनना मतलब एथेनॉल से मेथेनॉल का बनना, क्लियर है। चलिए आगे आता है थोड़ा सा छोटा सा रिएक्शन, एसिटल्डिहाइड से एसीटोन का बनना। एसीटोन का सूत्र क्या है आपको पता है, C S three C double bond O C S three dimethyl ketone, clear है। अब यहाँ से क्या लेंगे हम लोग, एसिटल्डिहाइड। एसिटल्डिहाइड कौन है, C S three C H O, ये आपको पता है, क्लियर है, C H three C double bond O hydrogen, यही है, क्लियर है। यहाँ करा देते हैं हम लोग ऑक्सीडेशन, क्या कराते हैं, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन किसकी कैटलिस्ट को उपस्थित होता है आप पता है, उसको लिखने की जरूरत नहीं बिल्कुल भी। C H three C H यहाँ पर ऑक्सीडेशन कराते हैं, तो आपको क्या पता है पहले से कि जब इसका ऑक्सीडेशन कराते हैं तो क्या होता है भाई, यहाँ पर आ, ये किसमें बनता है, अम्ल में बदलता है। मैंने अभी बताया था जस्ट पीछे, एसिटल्डिहाइड से फार्मेल्डिहाइड बना, तो सी एच थ्री और C double bond O, sorry double O H, clear है, क्योंकि ऑक्सीजन यहाँ पर जाकर अटैक करेगा और ये क्या बनेगा, single bond oxygen single bond hydrogen, ऐसे बनाएगा ना, ठीक है। तो ये C H three C double H S लिखेगा। अब इसका जब हम लोग रिएक्शन करवाते हैं, अभी तक का काम खत्म हो गया, इसका रिएक्शन जब कराते हैं हम लोग कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, तो होता क्या है कि C H three C double O H, यहाँ पर एक चीज़ आपको पता होगा कि हमारे पास ओ एच है, क्या है, ओ एच, मतलब दो ओ एच हैं, दो ओ एच है, मतलब अपने को यहाँ से ओ एच निकलेगा, कितना ओ एच, एक ओ एच, दो एच निकलेगा, तो एक ओ एच निकाल के यहाँ से ऑक्सीजन को, सॉरी हाइड्रोजन को ले लेगा और क्या बनाने की कोशिश करेगा, ये ये बनाने की कोशिश करेगा जल, क्या बनाएगा, जल। तो एक जने और बच गया ना, मतलब अपने को C H three C H double O H है, उसकी कितने जने की आवश्यकता पड़ेगी, दो जने की, मतलब हमारे पास टू क्या रहेगा, C H three C double O H रहेगा, क्लियर है, है ना, और यहाँ पर सी ए ओ एच रहेगा, क्लियर है, टू। और यहाँ से जब रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ से ये हाइड्रोजन निकाल कर, क्लियर है, ये बना देगा आपका जल के दो अणु, क्लियर है ना। और क्या बचा अपने पास, कैल्शियम बचा ना, कैल्शियम बचा हुआ है, तो ये कैल्शियम क्या करता है आपका, कैल्शियम ये प्लस टू प्रदर्शित करता है, ये आपको पता है कैल्शियम। तो अगर एक जने जुड़ेगा इसके साथ, क्या जुड़ेगा, C H three C O O, ये माइनस बताएगा, माइनस बताएगा, ये प्लस है, कैल्शियम प्लस है, माइनस बताएगा, तो ये जुड़ेगा ना ऐसे सी डबल ओ, मतलब ऐसे जुड़ा है, देखिए ध्यान से, C H three C O O ये जुड़ा हुआ है कैल्शियम के साथ ऐसा, लेकिन मैं इधर लिख दिया हूँ, क्लियर है। अब कैल्शियम तो प्लस टू प्रदर्शित करता है, है ना, तो एक जने का आवश्यकता पड़ेगी, हमारे पास तो दो जने हैं, C H three C double O, मतलब ये C H three C double O C A, clear हो गया। अब यहाँ से रिएक्शन समझ आएगा आपको, क्लियर है। तो यहाँ से या ये लो भाग के जस्ट बाद आप किसको लिखोगे, इसको लिख दीजिए, सॉरी यहाँ से आप लोग फटाक, क्योंकि क्लियर नहीं हो पा रहा है, आपको समझ तो आ रहा है ना, C H three C double bond O H ऐसा था, यहाँ पर ऑक्सीडेशन करवा दिए तो C H three C O O H ये हो गया। अब क्रिया करवा दिए सी ए ओ एच के साथ, तो क्या हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा आपका, आपका C H three C O O, इसको दो जने हैं, क्लियर है, कैल्शियम के साथ ऐसा रिएक्शन करवा दीजिएगा, क्लियर है। अब इसका करते हैं हम लोग शुष्क आसवन, शुष्क आसवन, इसका हम लोग शुष्क आसवन जब करते हैं तो देखिए इस जगह देखिए, ये अपने पास कैल्शियम कार्बोनेट बनाकर निकलेगा, C A C O three, C A C O three बनाकर निकलेगा, मतलब अपने पास ये दो कार्बन और ये एक ऑक्सीजन निकलेगा, क्या बनाकर, सी ए सी ओ थ्री बनाकर निकलेगा बाहर। और क्या बचे अपने पास है, C H three C H three C O. तो सीधी बात है, आपको पता है क्या, C H three C O C H three, यही बचा है क्या अपने पास, C H three C H three C O बचा हुआ है, मतलब ये बन गया आपका एसीटोन। क्या बन गया आपका, एसीटोन। क्लियर। चलिए आगे आता है मेथेन से फार्मेल्डिहाइड, मेथेन से फार्मेल्डिहाइड, फार्मेल्डिहाइड। तो ये तो आपको मैंने अभी अभी जस्ट पीछे पढ़ाया, क्योंकि आ, ज, हमने जस्ट देखा कि जो एस्टेल्डिहाइड बनता है, वो जो एस्टेल्डिहाइड है वहाँ पर मेथेन बनाकर दिखाया था, है ना। तो वही सीधा मेथेन शुरू कर दीजिएगा, सी एच फोर मेथेन से बनेंगे फार्मेल्डिहाइड। तो क्या है, मेथेन को हम लोग किसके साथ क्रिया करवाते हैं, सी एल टू, मतलब क्या है अपने पास है, कोई भी हैलोजन के साथ क्रिया करवाते हैं, हैलोजन के साथ क्रिया करवाते हैं तो क्या होता है कि इसके पास चार हाइड्रोजन है ना, एक हाइड्रोजन ऊपर, एक हाइड्रोजन ऊपर, एक हाइड्रोजन ऊपर, एक हाइड्रोजन इधर, ठीक है। और इसके पास हमारे पास कितने क्लोरीन हैं, दो क्लोरीन है। एक क्लोरीन बनाएगा आपका एच सी एल, क्या बनाएगा, एच सी एल, और बाकी इसका जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका C H three C H three, तीनों हाइड्रोजन है, क्लियर है। और एक क्लोरीन मिलेगा तो ये C H three C L बनाएगा, ठीक है। ये सी एच थ्री और ये सी एल, ये बना दिया, और क्या बनेगा, एच सी एल बचा, एच सी एल को लिखने की जरूरत नहीं है, क्लियर है। ये बना। अब हम लोग इसका क्रिया करवाते हैं, हम लोग के ओ एच पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, किसके, जलीय माध्यम में, कौन से माध्यम में, जलीय माध्यम में, तो क्रिया करवाते हैं। तो आपको एक तो पता होगा कैल्शियम प्लस आयन वाले हैं, प्लस आयन वाले किसको ले लेगा, सी एल को लेगा, पोटेशियम क्लोराइड बनाएगा ये, क्लियर है। और C H three O H हो गया अब, ठीक है, मतलब ये क्या बन गया, एल्कोहल बन गया, C H three O H alcohol बन गया। अब इसको एल्कोहल का ऑक्सीडेशन फिर करवा दीजिएगा, ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो क्या होता है अपने पास है C H H O H, ये अपने पास है। ऑक्सीडेशन कराएंगे तो यहाँ का हाइड्रोजन, यहाँ का हाइड्रोजन निकल कर, और ये ऑक्सीजन, ये जो ऑक्सीजन है निकल कर क्या बनाएगा, एच टू ओ बना देगा, क्या बना देगा, एच टू ओ। और क्या बचेगा अपने पास है, एच, इधर एच बचा, इधर सी बचा, इधर एच बचा, इधर ओ बचा, ओ डबल बॉन्ड हो जाएगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पर कार्बन का एक बॉन्ड फ्री हुआ है और इधर ओ एच के, ओ एच के बीच में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड था, यहाँ पर एक बॉन्ड, यहाँ पर फ्री है, तो ऑक्सीजन का एक बॉन्ड जो फ्री हुआ है, कार्बन का एक बॉन्ड जो फ्री हुआ मिलकर एक बॉन्ड यहाँ बना देगा और ये बनेगा आपका एस्टेल सॉरी फार्मेल्डिहाइड। तो एच सी एच ओ, ये हो गया आपका फार्मेल्डिहाइड। क्लियर है।